प्यारे बच्चों, हिंदी व्याकरण में हम कारक के भेद पढ़ रहे थे, जिसमें हम चार भेद पढ़ चुके थे: कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक और संप्रदान कारक। नंबर पाँच भेद है बच्चों, अपादान कारक। अपादान का विभक्ति चिन्ह है से, कि अपादान से, और इस से का अर्थ है बच्चों अलग होना। तो अलग होने से ही आपको याद रखना है कि अपादान कारक में एक वस्तु दूसरी से अलग हो जाएगी। संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप से अलगाव, अलगाव यानी अलग होना, दूरी बताना, तुलना करना, डरने तथा लज्जाने आदि का भाव पता चले, उसे अपादान कारक कहते हैं। मुख्य बात क्या है बच्चों अपादान कारक में? अलग होने वाली, कि अलग होने का भाव पैदा होता है। जैसे पेड़ से फल गिर रहे हैं, तो जो फल हैं बच्चों वो पेड़ से अलग हो रहे हैं, इसका विभक्ति चिन्ह से अलग होने से भाव पैदा कर, प्रकट करता है। जैसे पेड़ से कोई चीज़ अलग हो रही है, तो इस वाक्य में पेड़ अपादान कारक है। दूसरा क्या है कि डरने का भी भाव पैदा हो सकता है। जैसे रिधिमा शेर से डर गई, तो किससे डरने का भाव पैदा हुआ? शेर से, तो शेर यहाँ पर अपादान कारक है। लेकिन मुख्य क्या याद रखना बच्चों, अलग होने का भाव प्रकट हो तो वहाँ पर अपादान कारक होता है। अब यही विभक्ति चिन्ह बच्चों से हमने करण कारक में भी पढ़ी थी, क्योंकि करण कारक का चिन्ह भी से है, लेकिन वहाँ से का मतलब क्या होता है? साधन। कि रोहित बस से स्कूल जाता है, यहाँ क्रिया का साधन है बस, तो बस यहाँ पर करण कारक है। तो इसलिए आपको अंतर भी याद रखना है कि करण कारक और अपादान कारक में अंतर है। करण कारक में से का अर्थ क्या था? साधन। करण का अर्थ क्या है? साधन। और अपादान कारक में से का अर्थ क्या है? अलग होना। नंबर छह भेद बच्चों, संबंध कारक। नाम से पता चलता है बच्चों संबंध का बोध होगा।
इसके विभक्ति चिन्ह है का, की, की। शब्द के जिस रूप से दो संज्ञाओं अथवा सर्वनामों के आपसी संबंध का पता चले, यानी दो शब्दों में संबंध का पता चले, वे संबंध कारक कहलाते हैं। इसके विभक्ति चिन्ह का, की, के आदि हैं, क्योंकि ये संबंध बताने वाले चिन्ह हैं। जैसे रिदम का घर बहुत सुंदर है, तो रिदम और घर में संबंध है कि रिदम का घर है, तो रिदम यहाँ पर संबंध कारक हुआ। रिया की साइकिल उसका भाई चला रहा है, तो रिया में और साइकिल में संबंध बताया कि शब्द ने, की विभक्ति चिन्ह ने, तो रिया यहाँ पर संबंध कारक है। तो वाक्य के पहला शब्द बच्चों जरूरी नहीं करता कारक ही हो, ये ध्यान रखना है कि विभक्ति चिन्ह कौन सा आया है। तो का, के, की आने पर संबंध कारक बनता है। नंबर सात, अधिकरण कारक। अधिकरण का मतलब होता है बच्चों आधार। इसके विभक्ति चिन्ह है में और पर, कि संज्ञा के जिस रूप से क्रिया के होने के स्थान व आधार का पता चले, उसे अधिकरण कारक कहते हैं। इसका विभक्ति चिन्ह में, पर आदि हैं। आधार का मतलब क्या है बच्चों? जैसे पेड़ पर गिलहरी बैठी है, तो पेड़ क्या है? बैठने का आधार है, क्योंकि बिना पेड़ के गिलहरी नहीं बैठ पाती उस पर। तो पर विभक्ति चिन्ह से आधार प्रकट होता है क्रिया का। बस्ता अलमारी में रखा है कि रखने का आधार क्या है? अलमारी। तो अलमारी में, अलमारी यहाँ पर अधिकरण कारक है। तो जिस शब्द के आगे विभक्ति चिन्ह लगता है वही शब्द कारक बन जाता है। नंबर आठ भेद है बच्चों, संबोधन कारक। संबोधन का विभक्ति चिन्ह है हे, अरे, ओ। संबोधन यानी पुकारना, बुलाना। संबोधन कारक का संबंध वाक्य की क्रिया से नहीं होता। इसका प्रयोग किसी को संबोधित करने के लिए किया जाता है, यानी किसी को पुकारने के लिए या बुलाने के लिए। इस कारक के विभक्ति चिन्ह हे, अरे, ओ आदि हैं। जैसे हे भगवान, कि भगवान को पुकारा गया है तो भगवान यहाँ पर संबोधन कारक है। अरे आपने तो कुछ खाया ही नहीं, तो अरे यहाँ पर संबोधन कारक है। संबोधन कारक के आगे बच्चों संबोधन चिन्ह आप देख सकते हैं, पूर्ण विराम और इसके नीचे बिंदी लगती है तो इसे संबोधन चिन्ह कहते हैं। तो जिस शब्द के आगे यह लगा होगा वह संबोधन कारक कहलाता है।
तो इस तरह से बच्चों ये कारक के कुल आठ भेद हुए। इन्हें आपको अच्छे से आज रिवाइज कर लेना है। नेक्स्ट टाइम हम इसका अभ्यास करेंगे। एक बच्चों आपको संप्रदान जो कल किया था हमने नंबर चार भेद और कर्म, इनमें भी अंतर याद रखना है क्योंकि इनका विभक्ति चिन्ह भी मिलता है। एक जैसा दिखाई दे रहा होगा आपको। कर्म कारक विभक्ति चिन्ह को संप्रदान में भी एक विभक्ति चिन्ह को आता है, लेकिन अर्थ बच्चों अलग निकलता है वाक्य से। कर्म कारक का मतलब है क्रिया का फल जिस पर पड़े, कि वहाँ को का अर्थ क्या है, क्रिया का फल पड़ता है। जैसे अध्यापिका बच्चों को पढ़ाती है तो पढ़ने का जो फल है वो बच्चों को मिलता है, कि बच्चों को पढ़ना पड़ रहा है तो प्रभाव बच्चों पर पड़ता है, तो वहाँ को का अर्थ क्या है, कर्म कारक। और संप्रदान में जो को है उसका अर्थ क्या है, किसी के लिए कोई चीज़ देना, किसी को कोई वस्तु देना। जैसे डॉक्टर ने मरीज़ को दवा दी तो यहाँ को का अर्थ क्या निकला कि मरीज को कुछ चीज़ दी गई है, यानी दवा दी गई है। तो संप्रदान में को का अर्थ है किसी को कोई वस्तु प्रदान करना। तो इस तरह से आपको इन कारक को अच्छे से समझना है, तब इनको रिवाइज करना, तो आपको ये हमेशा तक याद रहेंगे। अच्छा बच्चों, अगली बार हम इस पाठ का अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।